आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, स्टडी आईक्यू पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर देखेंगे दोस्तों। बिल्कुल फिल्मी कहानी है ये। केरल में जो gold smuggling हुई है ना, स्मगलिंग इलीगल एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो किया जाता है प्रीशियस आइटम का, जिससे करप्शन को बढ़ावा मिलता है, टेररिस्ट फंडिंग। आप बोलते होंगे ना, सोचते होंगे कभी ना कभी कि ये जो सिविल वॉर चल रहे हैं, या अफ्रीका में सिविल वॉर इतना, इधर सोमालिया में और इधर सूडान में जो सिविल वॉर चला, और अभी ये जो इतना आतंकवाद पनप रहा है, इनको पैसा कहां से आता है? ये सब इधर मनी लॉन्ड्रिंग स्मगलिंग से आता है, समझ रहे हैं? तो ये स्मगलिंग जो है ना, वो टेररिज्म को बढ़ावा देता है, ठीक है। तो अभी केरल में सोना पकड़ा गया और अब बहुत सारी चीजें सामने आ रही हैं। सेलिब्रिटीज का नाम इन्वॉल्व है, केरल के तो चीफ मिनिस्टर तक बात चली गई, आप समझ रहे हैं। लेकिन इसमें हमेशा छोटे लोगों को पकड़ा जाता है, बड़े लोग बच जाते हैं। क्या दिमाग यूज करते हैं ये जो पूरा रैकेट चल रहा है और ये जो माफिया है, ये क्या दिमाग यूज करते हैं, आज हम इस लेक्चर में बात करेंगे। साथ ही साथ मैं और बहुत सारी चीजें डिस्कस करूंगा कि कैसे भारत में गोल्ड स्मगल किया जाता है, ठीक है, और भारत में गोल्ड को पकड़ा क्यों नहीं जाता। स्मगलिंग हर चीज की होती है, लेकिन सोना बहुत ज्यादा प्रीशियस है हमारे लिए। एक समय पे जब पेपर करेंसी नहीं थी तो देशों की जो इकोनॉमी है, कौन देश कितना अमीर है, सोने चांदी से ही पता लगाया जाता था। तो ये लोग पकड़े क्यों नहीं जाते हैं? और सोना इतना ज्यादा भारत में, आपको बता दूं, सबसे ज्यादा दुनिया में स्मगलिंग भारत में होती है सोने की, क्योंकि भारत के लोग सोने से बहुत प्यार करते हैं और भारत के लोग एक और चीज से बहुत प्यार करते हैं, टैक्स बचाना। इनको बहुत मजा आता है टैक्स की चोरी करने में। बहुत लोग टैक्स नहीं भरते हैं। इंपोर्ट ड्यूटी को देखिए, इंपोर्ट ड्यूटी अच्छी खासी लगती है, ठीक है। अगर इंपोर्ट अगर अगर आप सोना बाहर से मंगा रहे हैं तो उसमें टैक्स लगेगा, ठीक है। और अभी भारत ने 15% ये जो ड्यूटी को रेज भी किया, तो टैक्स लगता है उसमें। तो टैक्स को बचाने के लिए मंगाओ ना इलीगली, क्या दिक्कत है। अभी हम देखेंगे, बहुत सारी चीजें इस लेक्चर में जानेंगे। इंडियन एक्सप्रेस का बहुत ही बेहतरीन आर्टिकल है, साथ ही साथ और भी मैं अपने इनपुट्स जो है वो इस लेक्चर में लगा रहा हूं, तो बने रहिएगा अंत तक मेरे साथ, बहुत मजा आएगी आपको। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, आप स्टडी आईक्यू का ऐप डाउनलोड करिए, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसे ही आप सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी, अपडेट लेक्चर के मैं डालते रहता हूं। अब हम बात करते हैं gold smuggling की। दोस्तों, भारत में हर साल हजार टन सोना जो है ना इंपोर्ट किया जाता है। एक टन कितना होता है? हजार किलोग्राम, आप समझ रहे हैं। तो लाखों किलोग्राम सोना जो है वो भारत में इंपोर्ट किया जाता है। अब देखिए, पहले मैं आपको केरल का थोड़ा इशू समझा देता हूं। वैसे इस पे अंकित सर ने एक वीडियो बनाया है gold smuggling, केरल की जो gold smuggling है आप देख सकते हैं। तो आ, बता देता हूं कि ये इशू क्या है। देखो, केरल में ये काफी टाइम से चल रहा है, ये आज से नहीं चल रहा है। और जब स्मगलिंग होती है, जब बहुत बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व होते हैं, तो उनको लगता है मेरा कौन क्या बिगाड़ लेगा, ठीक है, पूरी पावर मेरे पास है, लेकिन ये पाप का घड़ा है, ये तो फूटेगा ही, गलत काम तो है। तो अब ये घड़ा फूटा, अभी तक 30 किलोग्राम सोना जो है ना वो सीज किया जा चुका है। समझ रहे हैं? सबसे बड़ी बात यह है, ये डिप्लोमेटिक कार्गो, डिप्लोमेटिक कार्गो जो कि यूएई के कॉन्सुलेट के लिए, अब यहां पे कॉन्सुलेट इन्वॉल्व है, ठीक है ना, डिप्लोमेसी इन्वॉल्व है, तो जितने भी डिप्लोमेट्स हैं वियना कन्वेंशन के तहत उनको प्रोटेक्शन प्राप्त है, ठीक है ना। तो यहां पे जो हमारा डिपार्टमेंट है ना, जो एनआईए है और जो बाकी इसे जो हमारा कस्टम डिपार्टमेंट है, क्योंकि वियना कन्वेंशन के तहत प्रोटेक्टेड है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से कस्टम डिपार्टमेंट को परमिशन लेनी पड़ती है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कि अब जब एयरपोर्ट पे चेकिंग होती है या पता चला कस्टम डिपार्टमेंट को कि कुछ स्मगलिंग हो रही है, लेकिन अगर वो डिप्लोमेट है, एम्बेसी से इन्वॉल्व है, तो उनको पकड़ नहीं सकते, बाकायदा परमिशन लेनी पड़ती है और प्रोटोकॉल्स को फॉलो करना पड़ता है। तो ये सबसे सेफेस्ट रास्ता होता है डिप्लोमेटिक कार्गो के थ्रू स्मगलिंग, बहुत सेफेस्ट। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है क्योंकि यहां पे वो लोग इन्वॉल्व हैं जो देशों को चला रहे हैं, आप समझ रहे हैं। तो ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। यूएई ये टॉप डेस्टिनेशन है, यूनाइटेड अरब अमीरात, यहां से भारत में सबसे ज्यादा सोने की स्मगलिंग की जाती है, ठीक है। तो अभी तक 30 किलोग्राम तक का सोना जो है वो पकड़ा जा चुका है। आपको पता है एक किलोग्राम अभी सोने की कीमत क्या है? सोने के दाम वैसे ही बढ़ रहे हैं। एक किलोग्राम मतलब 10 ग्राम का सिक्का जो है वो लगभग उनतालीस हजार के करीब, पचास हजार मान लेते हैं, पचास हजार के करीब, मतलब एक किलो सोने की कीमत पचास लाख रुपए, ठीक है ना। सोना घटता बढ़ता रहता है, इसीलिए लोग ज्वेलरीज मतलब सोने से बनी हुई चीजें और चांदी से बनी हुई चीजें, हीरा तो बहुत महंगा आता है, खरीदते हैं, ठीक है ना। एक किलो सोने की कीमत है पचास लाख रुपए। अब देखिए तिरुवनंतपुरम में अच्छा खासा तीस किलोग्राम सोना पकड़ा गया, और ये तो खाली पंद्रह परसेंट है। जितना ये सोना पकड़ा गया है ना, ये बता रहे हैं इट इज ओनली फिफ्टीन परसेंट, ठीक है ना। 550 KG of smuggled gold in Kerala 2019-2020 में इतना सीज किया था, ठीक है। और ये बता रहे हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ पंद्रह परसेंट है, यानी कि बहुत कम है। 2018-2019 में 401 किलोग्राम सोना सीज किया था। अभी मैंने आपको बताया कि हर साल हजार टन सोना जो है ना इंपोर्ट होता है, तो, तो बहुत कम है, ठीक है ना। अगर इतना सोना पकड़ा जा रहा है, बहुत कम है। अभी हम इसके रीजंस भी जानेंगे कि हम सोने को पकड़ क्यों नहीं पाते, जो स्मगलिंग होती है इसको हम ट्रैक क्यों नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना।
तो अगर हम बात करते हैं स्मगलिंग की, तो ये आज से नहीं है, बहुत टाइम से हो रही है। लेकिन ये वाला जो केस है, जो केरल का केस है, इसमें बहुत बड़े बड़े लोगों का सा, नाम सामने आ रहा है, लेकिन ये बड़े बड़े लोग बच के निकल जाते हैं। पहले आप समझिए कि सोने की स्मगलिंग कैसे होती है, ठीक है। देखिए सोने की स्मगलिंग जो है, अफ्रीका में भर भर के सोना, अफ्रीका का जो कॉन्टिनेंट है वहां पे रिसोर्सेस, रिसोर्स कर्ज कंट्री है वो, ठीक है। भारत में भी रिसोर्स कर्ज स्टेट किसको बोला जाता है? झारखंड को। झारखंड को एक रिसोर्स कर्ज स्टेट, क्योंकि भारत के 60 से 70% इधर झारखंड और छत्तीसगढ़ एरिया में आपको रिसोर्सेज मिलेंगे, लेकिन वहां पे उसके बावजूद बहुत गरीबी है, ठीक है ना। तो ऐसी रिसोर्स कर्ज्ड कंट्री है, रिसोर्स कर्ज्ड कॉन्टिनेंट है अफ्रीका, वहां पे इन्हीं रिसोर्सेज को लेके कुछ वरदान है, वहां पे सोना वहां पे मिलेगा, चांदी, हीरा और कोयले की खदानें, बहुत सारे रिसोर्सेज, जो रिसोर्सेज का नाम लेंगे वो आपको अफ्रीका में मिलेंगे, जिसकी वजह से वहां पे सिविल वॉर है, ठीक है ना। और इसीलिए तो भैया अगर आप हिस्ट्री को देखें, इसी रिसोर्सेज की वजह से तो पूरे ऊपर से लेके नीचे तक अफ्रीका को कॉलोनाइज कर दिया गया था, आप समझ रहे हैं। तो ये अफ्रीका, युगांडा हो गया, तंजानिया हो गया, यहां पे इंडिया के डीलर्स हैं, गोल्ड डीलर्स, ना ना लीगल वाले नहीं, इलीगल वाले, ठीक है ना। ये जो डीलर्स हैं, जो सोना आता है, जो युगांडा और ईस्ट अफ्रीकन कंट्रीज में बेसिकली जो सोना यहां पे माइन किया जाता है, वो ये डीलर्स लेते हैं। और उसके बाद बीच में आता है यूनाइटेड अरब एमिराट्स, जहां से सबसे ज्यादा स्मगलिंग होती है। ये डीलर्स क्या करते हैं, यूएई एक तरीके से इंटरमीडिएटरी है, ठीक है ना। मतलब ये है भारत, ये है ईस्ट अफ्रीकन कंट्रीज और बीच में है यूएई। तो अफ्रीका जो सोना है वो ईस्ट अफ्रीका से यूएई जाएगा, यूएई के जो डीलर्स हैं वो इलीगली इंडिया में स्मगल करेंगे सोना। ये आप समझे, ऐसे स्मगलिंग होती है। और अब देखिए अगर आप केरल की ही बात करें तो यहां पे जिसके ऊपर आरोप लगा, जिसको पकड़ा, ठीक है ना, उसका जो नाम था, हालांकि वो बहुत ही छोटे लेवल का इंसान है। पहले तो ये सर्च करने की अनुमति नहीं थी, जो अरब के कॉन्सुलेट थे ना उनको बुलाया गया बाकायदा। तो जो रेड डाली कस्टम्स ने, जो रेड डाली, अब देखिए अभी मैंने आपको बताया कि डिप्लोमेटिक कार्गो के थ्रू भेजा जा रहा था तो बहुत मुश्किल था। तो पहले कस्टम्स ने इधर मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स से परमिशन ली, ठीक है। उसके बाद बाकायदा इधर यूनाइटेड अरब के कॉन्सुलेट को बुलाया। अब उसने बहुत बहाने बनाए कि नहीं नहीं ये तो हमारे बेसिकली यूएई भले ही जा रहा है, लेकिन इसमें सोना नहीं है, इसमें तो बाकायदा पाइप है और इधर स्पीकर है, ये तो कुछ ऐसा नहीं है कि हमने कुछ गलत नहीं किया, इसमें कुछ सोना वोना नहीं है। बहुत वो बहाने बना रहा था, लेकिन कस्टम्स अड़ गई और उसने जब तलाशी ली, डोर लॉक्स होते ना उसके अंदर सोना पाया गया, पाइप होते ना उसके अंदर सोना पाया गया, कार टायर पंप के अंदर सोना। ऐसे ही तो इलीगली स्मगल हो रहा है ना। मैं आपको बताता हूं, पाब्लो एस्कोबार की बायोग्राफी मैंने रिव्यू किया, वो जब ड्रग्स की स्मगलिंग करता था तो पता है जो एरोप्लेन के टायर्स है ना वहां तक के ड्रग्स छिपा देता था। इनफैक्ट इंसान का, इंसान के अंदर जो पार्ट्स होते हैं ना, वहां पे ड्रग्स को छुपाया जा सकता है, ठीक है ना। तो ये जो स्मगलिंग है ना, ये ऐसे ही होती है। अगर ऐसे खुले में सोना लेके जाएंगे तब तो कस्टम वाले पकड़ लेंगे। एयरपोर्ट पे आप जैसे ही जाएंगे वो स्कैनर होता है, वो तुरंत पता लगा लेगा, गिरफ्तार कर दिए जाएंगे। इसीलिए छुपा के लाया जाता है ताकि कोई पकड़े ना। ऐसे स्मगलिंग होती है। अफ्रीका से जाएगा किधर? यूएई, और यूएई से भारत आएगा इलीगली, ठीक है। अब दोस्तों ये तो मैंने आपको बताया कि स्मगलिंग कैसे होती है। दूसरी चीज यहां पे आती है, और ये जो इलीगल स्मगलिंग होती है ये टेरर फंडिंग के लिए यूज होता है। ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस बहुत ज्यादा होते हैं। माइनिंग की जा रही है ना, सोने को निकाला जा रहा है। सोने के लिए कितने ह्यूमन राइट्स अफ्रीका में आप देखिए, वहां पे कितने ह्यूमन राइट्स, पूरा का पूरा सिविल वॉर चालू है, ठीक है ना। वहां पे इलीगली जो सोना लिया जाता है, समझ रहे हैं? अब आप बोलेंगे कि सर हम क्यों ना जो अफ्रीका में डीलर्स हैं उन पे शिकंजा कसे। बिल्कुल ऐसा किया है, कई बार किया है। जैसे मैं आपको बताता हूं कि एक भीम जी ब्रदर्स है, वहां पे एक फैमिली है, ये यही जो सोने की डीलिंग है ना, इससे डील करती है। तो बाकायदा क्या हुआ था कि 2016 में युगांडा रेवेन्यू अथॉरिटी ने इनके घर में रेड मारी थी, बावन किलो सोना मिला था। तो कर सकते हैं, यूएई में भी कर सकते हैं। कई बार भारत ने लुकआउट नोटिस जारी किया है कि जो यूएई से सोना स्मगल कर रहा है उनको पकड़ो, कोई पकड़ में नहीं आता, क्योंकि वहां के भाई देखो अल्टीमेटली ये जो सोना स्मगल हो रहा है इससे सबसे ज्यादा फायदा, मैंने बताया ना, बहुत बड़े लेवल पे काम चल रहा है। तो अगर ये सोना स्मगल होता है तो ये डीलर्स अच्छा खासा पैसा सरकार को भी देते हैं, ये आप मान के चलिए। बेटा जब जांच होगी ना, ये सब के सब नपेंगे, आप देख लीजिएगा, सबकी हवा टाइट है इस समय। ये जो सोना पकड़ा गया है ये केरल के सी चीफ मिनिस्टर ऑफिस तक बात पहुंची है, ठीक है ना। और यहां पे दोस्तों आपको बता दूं, जिसको कस्टम्स ने जिसको पकड़ा है, गिरफ्तारियां हुई है, अभी एनआईए ने चार को गिरफ्तार किया है। यूएपीए एक्ट, बहुत खतरनाक धाराएं लगाई जाएंगी और लगानी भी चाहिए। यहां पे कस्टम्स ने किसको गिरफ्तार किया? सरित को गिरफ्तार किया, जो कि यूनाइटेड अरब एमिरात का एक पब्लिक रिलेशन ऑफिसर है, बहुत ही लोअर लेवल का है। तो यूएई ने तो पहले ही पल्ला झाड़ लिया कि इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है, ये तो हमारा छोटा सा जो ये पब्लिक रिलेशन ऑफिसर था ये कब सब काम कर रहा था, हमारे इसमें क्या लेना देना। लेकिन दोस्तों जब जांच होगी ना, बिना यूएई के बड़े बड़े लोगों की परमिशन से कैसे ऐसा हो सकता है? This is next to impossible. अब जब सरित से पूछा गया तो उसने चीफ मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी एस शिवशंकर का नाम लिया, ठीक है ना। तो मैंने बताया ना कि जब जांच होगी ना प्रॉपरली, बड़े बड़े लोग नपेंगे, आप देख लीजिएगा कितने खतरनाक नाम आने वाले हैं। एनीवे, तो ये तो अब हम ये देखते हैं कि इनका Modus operandi क्या होता है। अभी तो मैंने आपको बताया कि स्मगलिंग कैसे होती है, अभी लोग कैसे ऑपरेट करते हैं। दिमाग देखिए इन स्मगलर्स का, ठीक है। इनको पता है कि अगर हम ऐसे तो सोना ला नहीं सकते, एयरपोर्ट पे पकड़ लिया जाएगा। एयरपोर्ट की चेकिंग भी दोस्तों बहुत ही हल्की होती है हमारे यहाँ, ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है। सारे एयरपोर्ट पे नहीं, अब जैसे कुछ जैसे आप इधर तिरुवनंतपुरम की बात करें या दिल्ली की बात करें, वहां तो बहुत तगड़ी होती है, लेकिन भारत में ज्यादातर जो एयरपोर्ट्स है ना वहां पे बहुत ही हल्की चेकिंग होती है। तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू है, ठीक है। Modus operandi क्या है इनका? सबसे पहले क्या है, ये क्या करते हैं, इधर सोना जो है, ये अभी मैंने बताया कि ये इंटरमीडिएट, इधर यूनाइटेड अरब में इंटरमीडिएटरीज होते हैं, ठीक है। ये लोगों को ढूंढते हैं जो केरल तक सोना ले जाए, क्योंकि केरल में मिला है तो केरल का ही एग्जांपल देके मैं आपको बता रहा हूं। पहले ये लोगों को ढूंढेंगे। अब ये पता है क्या करेंगे, मान लीजिए कोई इनको एक आदमी मिल गया सोना को, सोने को ले जाने के लिए। अब सोना कहीं पे भी छुपा सकते हैं ये, जैसे बैग में छुपा सकते हैं, बैग में से खुला नहीं, कहीं पे भी बैग के पीछे छुपा सकते हैं, एक और, और, और कोई पैनल बना सकते हैं। जैसे अभी मैंने बताया कि स्पीकर ले जा रहा था, जो डिप्लोमेटिक कार्गो से स्पीकर ले जा रहा था ये यूएई, और स्पीकर के अंदर सोना मिला, वहां पे भी छुपा सकते हैं, सोने को कहीं पे भी छुपाया जा सकता है, ठीक है। तो इस आदमी को सोना दिया, ठीक है। दिमाग ये लोग ये लगाते हैं, ये पता है जिसको सोना डिलीवर करना है उसका नाम नहीं बताते, ये आप समझे? मतलब यूएई वाले जो डीलर्स हैं, जो सोना ले जा रहा है उसको पकड़ेंगे, ये सोना जो ले जा रहा है ये तो एक बहुत ही, ये प्यादा है एक तरीके का, बड़े खेल, बहुत बड़ा गेम है ये, ये सिर्फ एक छोटा सा प्यादा है। ये केरल एयरपोर्ट जाएगा, लेकिन केरल एयरपोर्ट इसको नाम नहीं बताएंगे कि तुमको किसको सोना देना है, नाम पता है किसको, फोटोग्राफ किसको, ये बताते हैं जो सोर्स होता है, जो सोर्स होता है जो केरल एयरपोर्ट में इंतजार कर रहा है। यूएई का डीलर जो है वो नाम और पता सोर्स को बताएगा। आप समझे कि नहीं मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? मैं कहने की यह कोशिश कर रहा हूं कि जिस इंसान को यह डीलर पकड़ते हैं, जिसको सोना ले जाना है, उसको कुछ भी नहीं पता रहता, उसको सिर्फ यह पता रहता है कि मुझे सोना ले जाना है, लेकिन केरल में जो सोना रिसीव करेगा उसको पता रहता कि कौन इंसान सोना लेके आ रहा है। अब इसका फायदा क्या हुआ? इसका फायदा यह हुआ, मान लो ये वाला इंसान पकड़ा गया जो सोना लेके जा रहा है, इसको पता है किसको डिलीवर करना है, नहीं पता है, कोई फायदा नहीं। यही Modus operandi होता है, इसको पता ही नहीं है कि किसको सोना डिलीवर करना है, फंसेगा कौन, ये प्यादा, ठीक है, पकड़ लिया, ये सोना लेके जा रहा है, इससे पूछा किसको तुमको डिलीवर करना है, इसको कुछ मालूम ही नहीं, मुझे नहीं पता, मुझे तो खाली सोना दिया गया था, यूएई से दिया गया था। भारत की अथॉरिटी नहीं कि यूएई में जाके इन्वेस्टिगेट करें इन सारी चीजों को। आप समझ रहे हैं, अगर यूएई परमिशन दे दे तो ये सब सही हो जाए, लेकिन भारत में अथॉरिटी है ही नहीं, मतलब यूएई वाले कभी परमिशन देंगे ही नहीं, बहुत बड़े लेवल का खेल है, आप समझ रहे हैं। तो ये इनका Modus operandi होता है। अगर इसको गिरफ्तार कर लेंगे तो इसका भी कोई फायदा नहीं है। और अक्सर दोस्तों जो जिसको ये लोग डिलीवर करते हैं, सेलिब्रिटीज भी शामिल हैं। कई बार सेलिब्रिटीज को भी अच्छा खासा पैसा दिया जाता है। ये नेटवर्क है दोस्तों, मेन जिसको सोना पहुंचाना है वो एक इंसान को हायर करेगा, उसको अच्छा खासा पैसा देगा, ये इंसान फिर दूसरे इंसान को हायर करेगा और फिर तीसरा इंसान एयरपोर्ट पे सोना लेने जाएगा। आप समझ रहे हैं? तो बाकायदा चेंज, और किसी को इंफॉर्मेशन नहीं होती है। तो ये वाला जो पूरा नेटवर्क है ना, इसको तोड़ना बहुत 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 मुश्किल है। आप समझ गए? ये इनका Modus operandi. इसीलिए जो बड़े लोग हैं ना, वो बच के पतली गली से निकल जाते हैं, सेफ एग्जिट ले लेते हैं। नेपाल के थ्रू आते हैं, नेपाल के एयरपोर्ट में तो वैसे ही चेकिंग नहीं होती है, बहुत ही आसान है। नेपाल बॉर्डर के थ्रू आप आ जाइए, बहुत आसान, सबसे आसान है, ठीक है ना। नेपाल बॉर्डर के थ्रू आइए और इधर फिर रोड के रास्ते निकल जाइए आप सीधा केरल, कोई दिक्कत नहीं है। ट्रेन के रास्ते, रोड के रास्ते, रेलवे प्लेटफॉर्म पे कौन सी ऐसी चेकिंग होती है। भारत में एंट्री पॉइंट आसान है बहुत ज्यादा, इसीलिए भारत में अच्छा खासा सोना जो है ना वो स्मगल किया जाता है। कितना दोस्तों आप देख सकते हैं भारत सरकार को कितना नुकसान होता है। इंपोर्ट ड्यूटी इतनी लगती है सोने पे हर साल भारत को। अभी जो सोना पांच लाख रुपए का भारत सरकार को नुकसान हुआ है, ठीक है, और अगर ये हजार टन पे आप सोचिए कि ये इंपोर्ट ड्यूटी पंद्रह सोलह परसेंट ये बहुत ज्यादा लगती है। इंपोर्ट कर रहे हैं ना, बाहर से कोई चीजें मंगा रहे हैं, ठीक है, और ये सब इलीगली होता है, करोड़ों करोड़ों का नुकसान है भारत सरकार को। आप समझ रहे हैं, ये सब टैक्स बचा के लेके आते हैं। अब ये हमारी इस आ, क्या कहते हैं कि आ, ये हमारी जांच एजेंसी एजेंसियों के लिए बहुत मुश्किल है, ये बहुत मतलब यहाँ पे बहुत बड़ी हर्डल है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम इसमें क्या कर सकते हैं? सबसे पहले तो यहां पे यह बताया गया है कि अगर हमको इन चीजों को कंट्रोल करना है, पहले तो सोने, भारत में तो सोना स्मगल किया क्यों जाता है, मैं आपको यह बताता हूं। भारत सोने का दुनिया में सबसे बड़ा कंज्यूमर है, आप समझ रहे हैं। भारत में अच्छा खासा सोना मिलता है, लेकिन 24 कैरेट जो गोल्ड होता है सबसे प्योर होता है। प्योर सोना नहीं है भारत में, मतलब कम मिलता है, और प्योर सोना पता लगाना भी बहुत मुश्किल होता है। फिर डुप्लीकेसी का भी इशू है, ठीक है ना। तो यहां पे जो कंज्यूमर होता है वो क्या बोलता है, बाहर से मंगा लेंगे हम, बाहर से सोना सस्ता भी, इलीगल सोना है वो सस्ता भी मिलेगा और प्योरिटी की भी गारंटी रहती है। आप समझ रहे हैं। अब फेस्टिवल सीजन में तो सोने की मांग बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। शादी बिना सोने के, अगर दुल्हन को सोना ना दो तो उसके बिना तो शादी पूरी ही नहीं है। भारत में इतना सोना है ना, अगर ये सोना इकोनॉमी में यूज में आ जाए ना तो समझ लीजिए भारत का सारा ट्रेड डेफिसिट खत्म, भारत की इकोनॉमी बिल्कुल शूट अप। अभी गोल्ड कितनी सारी स्कीम चलाई थी, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम चलाई थी ना कि जो घरों का सोना है वो यूज में आ जाए। आप समझ रहे हैं, जो सब सोना पड़ा हुआ है, ठीक है। तो भारत में, भारत के लोग जो है वो आज से नहीं, हजार सालों से, दो हजार सालों से सोने से प्यार करते हैं और उसमें कोई गलत बात नहीं है, क्योंकि हम लोग हमेशा से समृद्ध रहे हैं, ठीक है ना। ये अच्छी है, लेकिन illegal smuggling it's not a good thing at all, ठीक है ना। फिर उसके बाद दूसरी चीज ये है कि सरकार ने इंपोर्ट ड्यूटी जो है वो अच्छी खासी लगा रखी है। जैसा अभी मैंने आपको बताया कि 15 से 16 परसेंट का अभी हाल ही में इंपोर्ट ड्यूटी का राइज हुआ, ठीक है, सरकार ने इंपोर्ट ड्यूटी बढ़ा दी, ठीक है ना, और गोल्ड और ज्वेलरी पे। तो गोल्ड और ज्वेलरी अगर आप इंपोर्ट करेंगे तो आप 15 परसेंट, तो ये इंपोर्ट ड्यूटी, ये टैक्स बचाने के लिए ये रास्ता अपनाते हैं। उसके बाद भारत में स्मगलिंग बहुत आसान है, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया कि भारत में क्या है, ज्यादातर एयरपोर्ट्स पे आप देखेंगे, हाँ जो बड़े बड़े एयरपोर्ट है वहां बहुत तगड़ी चेकिंग होती है। सोना और जो इलीगल चीजें वो बड़े एयरपोर्ट पे ही पकड़ी जाती है, छोटे एयरपोर्ट पे कभी आपने नाम सुना है कि पकड़ी गई चीजें नहीं पकड़ी जाएंगी, क्योंकि वहां पे चेकिंग बहुत हल्की होती है, ठीक है। प्लस बॉर्डर से ले आओ, नॉर्थ ईस्ट का बॉर्डर पूरा खुला है, गोल्डन ट्रायंगल और इधर गोल्डन क्रेसेंट, आप देखें ना वो पूरा ड्रग्स का कारोबार वहां से कैसे होता है, ठीक है ना। तो नॉर्थ ईस्ट का बॉर्डर खुला है, नेपाल का बॉर्डर खुला है, ठीक है, यूएई से नेपाल लेके जाओ, नेपाल से बॉर्डर के रास्ते भारत लेके आओ, कोई चेकिंग नहीं, ट्रेनों के रास्ते केरल ले जाओ।
तो आप समझ रहे हैं ना कि भारत में स्मगलिंग आसान है। ये कुछ रीजंस है कि भारत में इतनी ज्यादा स्मगलिंग क्यों होती है। अब इसको हम रोक कैसे सकते हैं? इसमें सबसे पहले तो जो सोना ले रहा है, जो भारत के दुकानदार है, क्योंकि सोना क्या है, ये इलीगल है, ये एक तरीके से ब्लैक, इसको तो एज अ ब्लैक मनी भी यूज कर सकते हैं कि सोना खरीदो, ब्लैक का पैसा व्हाइट हो जाता, मनी लॉन्ड्रिंग, ठीक है। तो सबसे पहले जो ज्वेलर्स हैं, ये उनकी नैतिक जिम्मेदारी है, और इनफैक्ट ये सबकी नैतिक जिम्मेदारी है, भारतीयों की नैतिक जिम्मेदारी है कि वो सरकार का साथ दें, ठीक है ना, वो इलीगल इस तरीके का ना करें, ठीक है। और कोई भी जो भी ज्वेलरी बना रहा है या ज्वेल जो, जो सोना ले रहा है, वो भी थोड़ा सा ध्यान रखे कि वो कोई वो इलीगल, क्योंकि अल्टीमेटली ये सोना किस तक पहुंचेगा, ये सोना शोरूम्स तक पहुंचेगा, ठीक है ना, कस्टमर तक तो पहुंचेगा ही, लेकिन ये सोना शोरूम तक पहुंचता है, ठीक है। अब शोरूम वाले भी जो होते हैं, जो बड़े-बड़े ज्वेलर्स होते हैं, वो बोलते हैं कि अरे यार जब सस्ता सोना मिल रहा है और ज्यादा प्योर मिल रहा है तो हम यहां से लेंगे, लेकिन ये उनकी ज्यादा, उनकी नैतिक जिम्मेदारी है कि ये ना करें, इससे सरकार को बहुत नुकसान होता है। फिर आपको सरकार को क्रिटिसाइज करने का कोई हक नहीं है दोस्तों। अगर आप टैक्स की चोरी कर रहे हैं इस तरीके से, फिर आप बिल्कुल भी क्रिटिसाइज मत करिए, क्योंकि आप वो पैसा छिपा रहे हैं, वो आप पैसा खा रहे हैं जो सरकार का है, ठीक है, वो आप छोड़ दीजिए उससे सरकार क्या करती है, लेकिन आपकी जो नैतिक जिम्मेदारी वो तो आपको निभानी है, समझ रहे हैं। दूसरी चीज ये है कि भारत के जो लॉज हैं उसको और ज्यादा स्ट्रिक्ट करना पड़ेगा, ठीक है, बहुत गजब तरीके से चेकिंग हो, प्रॉपर तरीके से चेकिंग हो, बॉर्डर अथॉरिटी और ज्यादा बढ़ाई जाए, ठीक है, बॉर्डर पे बहुत अच्छे, अच्छे से चेकिंग हो कि कुछ इलीगल तो नहीं जा रहा है। ये कुछ रास्ते हैं कि हम स्मगलिंग को रोक सकते हैं। लेकिन जो केरल में गोल्ड स्मगलिंग हुई है, अभी कुछ टाइम बाद तो मामला ठंडा पड़ ही जाएगा, इसने सबकी आंखें खोल दी है। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको समझ में आया होगा। बहुत सारे आर्टिकल्स मैंने लिए, इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल था, बहुत ही खूबसूरती से इन्होंने समझाया है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.